पश्चिम बंगाल में विधानसभा उपचुनाव को लेकर सियासत तेज हो गई है, जहां बीजेपी उस चुनाव को जीतकर अपना अस्तित्व बचाना चाहती है तो वहीं ममता बनर्जी की कुर्सी के साथ साथ साख बचाने की जुगत में है। इसी अग्नि परीक्षा को लेकर दोनों दल एक दूसरे के खिलाफ जमकर हुंकार भर रहे हैं, लेकिन अब इस बयानबाजी में बीजेपी ने प्रशांत किशोर को भी घसीट लिया है और मतदान को लेकर घमासान छेड़ दिया है।
पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में टीएमसी की जीत का श्रेय जितना mamata banerjee को जाता है, उतना ही पर्दे के पीछे अहम भूमिका निभाने वाले प्रशांत किशोर को भी जाता है। पीके यानी प्रशांत किशोर ने ममता का साथ देते हुए बीजेपी के खिलाफ ऐसा चक्रव्यूह बुना कि बीजेपी उसे भेद नहीं पाई और पार्टी को बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा। अब विधानसभा चुनाव के बाद एक बार फिर प्रशांत किशोर उपचुनाव के दंगल में सामने आ रहे हैं, लेकिन अब की बार वो रणनीतिकार बनकर नहीं बल्कि मतदाता बनकर आए हैं। इसे लेकर बीजेपी आग बबूला हो गई है और उसने वोटिंग पर सवाल उठाकर बवाल खड़ा कर दिया है। दरअसल प्रशांत किशोर बंगाल के भवानीपुर से वोटर बने हैं। भवानीपुर वही विधानसभा सीट है जहां से mamata banerjee उपचुनाव लड़ रही हैं। सूत्रों के अनुसार इसी सीट पर प्रशांत किशोर ने अप्रैल 2021 में हुए बंगाल विधानसभा चुनाव से पहले अपना नाम दर्ज करवाया था, लेकिन प्रशांत किशोर के भवानीपुर से वोटर बनने पर बीजेपी उन्हें घेर रही है। वरिष्ठ नेता राहुल सिन्हा ने कहा कि महिला और पुरुष अपने करियर के लिए एक शहर में सेटल होते हैं, लेकिन ये पहला मौका है जब मैंने एक कंट्रैक्चुअल लेबर के लिए ये बात सुनी है। भारतीय निर्वाचन आयोग को इस बात की जांच करनी चाहिए कि क्या उनका नाम बिहार के शहर से हट गया है। दरअसल बीजेपी पीके से इसलिए बौखलाई हुई है क्योंकि इस सीट से मतदाता बनने के बाद टीएमसी प्रशांत किशोर को राज्यसभा भेज सकती है। टीएमसी के नेता सौगत राय ने कहा है कि अगर कोई राज्यसभा चुनाव में हिस्सा लेना चाहता है तो जरूरी है कि वो उस राज्य का वोटर हो। हालांकि प्रशांत किशोर को राज्यसभा भेजने पर सौगत राय ने साफ किया कि इस बारे में पार्टी फैसला लेगी। अब पीके के सियासी सफर को लेकर टीएमसी क्या निर्णय लेती है ये तो आगे आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन अगर उनकी उच्च सदन में एंट्री हो गई तो लोकसभा से लेकर राज्यसभा तक बीजेपी की परेशानी बढ़नी तय है। db live की रिपोर्ट।